नमस्कार, आप सबका स्वागत है मेरे channel ATOZDISHES Usha korjani में। तो आज आपके साथ मैं शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही बढ़िया सी रेसिपी caramel kheer. यह बहुत ही बढ़िया लगती है खाने में और जैसे हम खीर बनाते हैं उसी सामग्री से ये खीर बनती है, पर थोड़ा सा अलग वे से ये बनती है। बहुत ही बढ़िया लगती है खाने में। ड्राई फ्रूट और इसमें हमने चावल को यूज़ किया है, बहुत बढ़िया लगती है और बनाना भी इसे बहुत ही आसान है। जैसे हम वो वाली खीर बनाते हैं साबूदाना चावल की, वैसे यही बनाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो उसके लिए हम पहले इंग्रेडिएंट्स देखेंगे। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है 1 लीटर दूध। अमूल गोल्ड के मैंने 2 पैकेट ले लिए, इन दोनों को मिला के 1 लीटर दूध बनता है। फिर मैंने यहाँ पे ले लिए आधी कटोरी चावल, ये छोटे वाले चावल है, बासमती नहीं है। फिर मैंने यहाँ पे लिए 150 ग्राम चीनी। चीनी लेने के बाद यहाँ पे मैंने लिए है पिस्ता, ये करीब 6 से 7 पिस्ता है जिसे मैंने छील लिया है। फिर मैंने यहाँ पे ली है किशमिश। किशमिश लेने के बाद मैंने यहाँ पे लिए 10 से 11 बादाम और इसी तरह से मैंने ये 8 से 9 काजू ले लिए हैं। फिर मैंने लिया है यहाँ पे घी, ये करीब 2 बड़े चम्मच घी है। तो सबसे पहले caramel kheer बनाने के लिए हम ये जो छोटे चावल हमने लिए हैं आधी कटोरी, वो उसे भिगोएंगे। इसे करीब हमें 15 से 20 मिनट तक ही भिगोना है। तो सबसे पहले ये ले लेंगे, ये चावल हमने ले लिए, इसे एक बर्तन में इस तरह से डाल देंगे और पानी छ-, पानी से इसे अच्छे से 2-3 से धो लेंगे। तो आपको इसमें छोटे चावल ही डालने हैं, बड़े बासमती नहीं लेने हैं। छोटे चावल इस तरह से हमने धो लिए हैं। अब इसमें पानी डाल देंगे और इसे करीब 15 से 20 मिनट तक इसी तरह से रख देंगे। आपको इसे 15 से 20 मिनट तक ही रखना है। अब ये साइड में रख दीजिए। अब हमने जो दूध लिया था अमूल गोल्ड का, वो दूध को पहले हम छानेंगे। तो ये दूध टोटल हमारा है 1 लीटर। हमने यहाँ पे फुल फैट क्रीम दूध लिया है, यानी कि भैंस का दूध लिया है यहाँ पे अमूल गोल्ड का। आप भी वही लीजिएगा। ये खीर बनाते वक्त थोड़ा गाढ़ा दूध चाहिए होता है। तो इस तरह से हमने ये 1 लीटर दूध अच्छे से छान लिया है। अब इस तरह से एक मोटे तले की कढ़ाई ले लेंगे, एकदम चौड़ी होनी चाहिए इस तरह से। अब इसमें जो अभी-अभी हमने 1 लीटर दूध छाना है वो इस तरह से डाल देंगे। डालने के बाद इसे अच्छे से चलाते हुए हम पकाएंगे। तो देखिए इस तरह से चलाते रहना है और इसे पकाते रहना है। एक उबाल आने तक अब इस, इसे आपको पकाना है। इसे चलाते जाइएगा ताकि ये जो कढ़ाई पे है दूध चिपके ना। तो इस तरह से चलाते जाइए।
तो आप यहाँ पे देख सकते हैं उबाल आ चुका है एक, और ये बढ़िया तरीके से जो हमारा दूध है थोड़ा थोड़ा आप देख सकते हैं गाढ़ा हो चुका है, एक उबाल भी आ चुका है इसमें। इसे और थोड़ा चलाएंगे और पकाएंगे थोड़ा। तो आपको इसमें फुल फैट क्रीम दूध ही लेना है, इतना ध्यान रखिएगा आप। तो इस तरह से हमने इसे चला दिया है बढ़िया तरीके से। अब जो हमने चावल भिगोए थे 15 से 20 मिनट उसे हो गए हैं, इसका पानी इस तरह से निकाल देंगे और ये जो चावल है ये दूध में इस तरह से हम डाल देंगे। सारे चावल इस तरह से डाल देना है। ये करीब आधी कटोरी चावल है, इसे आपको 15 से 20 मिनट तक ही भिगोना है। चावल डालने के बाद इसे लगातार इस तरह से चलाते जाइए ताकि जो चावल और दूध है वो इस तरह से कढ़ाई में चिपक ना जाए। तो इस तरह से चलाते जाइए और इसे पकाते जाइए। तो आप देखेंगे थोड़ी देर के बाद जो चावल है थोड़ा पकना शुरू हो जाएंगे। तो इस तरह से आपको चलाते रहना है। अभी तो ये चावल बहुत ही कच्चे हैं, इस तरह से आपको चलाते जाना है और इसे पकाते जाना है। तो यहाँ पे जब तक ये चावल पक रहे हैं तब तक हम और देख लेते हैं इसमें क्या करना है। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है काजू और बादाम। अब इन दोनों को मैं कट कर दूँगी। तो इस तरह से आप देख सकते हैं मैंने इसे टुकड़ों में कट कर लिया है काजू बादाम दोनों को। अब ये जो खीर है आप देख रहे हैं कि ये चावल जो है थोड़े-थोड़े पकना शुरू हो चुके हैं। मैं आपको आगे से भी दिखा देती हूँ। अभी ये प्रॉपर पके नहीं हैं, थोड़े-थोड़े पके हैं। अभी इस तरह से मैं इसे और चलाऊंगी और पकाऊंगी। तो अब करीब आपको इसे 5 मिनट और पकाना है, 5 से 10 मिनट पकाना है ताकि जो चावल है अच्छे से पक जाए। तो इस तरह से चलाते रहना है। तो यहाँ पे 5 से 10 मिनट हो चुके हैं और ये जो हमारे चावल है बहुत ही बढ़िया से पक चुके हैं। मैं आपको आगे से दिखा देती हूँ। चावल की साइज़ थोड़ी सी बढ़ गई है और बहुत ही पक चुके हैं अच्छे से। अब चावल को इस तरह से ये करछी की मदद से थोड़ा-थोड़ा हल्के हाथ से दबा देंगे। तो इस तरह से आपको थोड़े-थोड़े दबा देने हैं। तो ये लीजिए तैयार है बढ़िया तरीके से हमारी ये खीर की मेन। अब आप इसमें सोच रहे होंगे कि भाई खीर है उसमें इन्होंने चीनी नहीं डाली है, तो भाई रुकिए रुकिए, हम अभी इसमें चीनी भी डालने वाले हैं। पर इस तरह से ये तैयार हो चुकी है। अब गैस को कर दीजिए बंद और इसे एक साइड में रख दीजिए। कैरेमल खीर है, थोड़ा सा अलग है, देखते रहिए वीडियो को। अब इस तरह से एक और मोटे तले की चौड़ी कढ़ाई ले लीजिए, यहाँ पे मैंने ले ली है। अब इसमें डाल देंगे ये घी। ये करीब 2 बड़े चम्मच घी है। ऐसे चलाकर थोड़ा सा इस तरह से मेल्ट कर देंगे। तो यहाँ पे देखिए घी मेल्ट हो चुका है। अब जो हमने बादाम को टुकड़ों में कट किया था वो डालेंगे और इसे तो हल्का फ्राई कर देंगे। आपको इसे ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, नहीं तो जब हम खीर खाते हैं तो ये बादाम का फ्लेवर नहीं आता है, ऐसा लगता है कि जला हुआ फ्लेवर है। तो इस तरह से थोड़ा सा हल्का इसे आपको फ्राई करना है। हल्का देख सकते हैं आपका आप इसको कि थोड़ा थोड़ा रंग चेंज हो चुका है तो हम इसे निकाल देंगे इस तरह से। बादाम मैंने फ्राई कर लिए है। अब इसी तरह से मैं काजू के टुकड़े भी डाल दूँगी और इससे भी मुझे हल्का ही फ्राई करना है। थोड़ा सा कलर चेंज हो जाए तब तक ही आप इसे फ्राई करें, ज़्यादा नहीं करें, नहीं तो स्वाद बिगड़ जाता है। तो यहाँ पे देखिए काजू भी मैंने इस तरह से कर दिए। अब मैं डाल दूँगी इसमें किशमिश भी और इसे अच्छे से फ्राई कर लूँगी। तो आप देख सकते हैं ये तो बहुत ही जल्दी हो जाती है किशमिश। तो किशमिश भी यहाँ हो चुकी है। इसी तरह से मैंने तीनों अच्छे से फ्राई कर लिया। आपको हल्के ही इसे फ्राई करने, ज़्यादा नहीं करने, इतना ध्यान रखिएगा आप। हो चुके हैं। अब ये जो घी है जिसमें हमने ये काजू बादाम और किशमिश फ्राई किए थे, इसे हम छान लेंगे पहले, क्योंकि छोटे छोटे इसमें टुकड़े रह चुके हैं। छान लिया, अब इसमें डालेंगे ये चीनी। चीनी डालने के बाद इसे अच्छे से चलाते हुए हमें पकाना है तो हमारा कैरेमल तैयार हो जाएगा। तो इस तरह से चलाते जाइए और धीरे धीरे आप देखेंगे कि चीनी पिघलना शुरू हो जाएगी। यहाँ पे मैंने चीनी डेढ़ सौ ग्राम ही ली है। अगर आप ज़्यादा मीठा खाते हैं तो आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं, कोई बात नहीं। इसे चलाते जाइए, आप देखेंगे थोड़ी थोड़ी देर में कि चीनी अच्छे से पिघलना शुरू हो चुकी है। आज जो हमने ये कैरेमल खीर बनाई है उसमें मेन प्रोसेस ही ये कैरेमल बनाना है। अगर ये अच्छे से नहीं बनता है तो हमारी खीर पूरी नहीं अच्छे से बनेगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पूरी जो चीनी है वो अच्छे से पिघल चुकी है। अब इसे और थोड़ा सा चलाएंगे और पकाएंगे तो आप देखेंगे कि इसका थोड़ा हमें और ब्राउन कलर करना है। तो इस तरह से चलाते जाइए। अब इसमें ऐड कर देंगे आधा ग्लास पानी। तो देखिए इस तरह से पानी ऐड कर लेना है और इसे जल्दी से इस तरह से ढक लेना है। तो ढक लिया है हमने। अब इसे ढक्कन को हटाकर इस तरह से और चलाते जाना है इसे और इसे पकाना है थोड़ा गाढ़ा होने तक। तो आपने देखा कि मैंने इधर आधा ग्लास पानी डाला है और इसे चलाते पहले मैंने ढक लिया था, फिर ढक्कन को हटा के इस तरह से मैं चलाती जा रही हूँ और इसे थोड़ा सा गाढ़ा होने तक मुझे और पकाना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये गाढ़ी हो चुकी है बढ़िया तरीके से। अब गैस को कर देंगे बंद हम और ये जो हमारी ये चावल और दूध का जो ये खीर है इसमें हम ये कैरेमल को इस तरह से डाल देंगे। तो सारा कैरेमल डाल दिया है। अब इसे चलाते हुए हम थोड़ा सा पकाएंगे। तो गैस को कर दीजिए ऑन थोड़ा सा और इस तरह से चलाते हुए आपको पकाना है। आप देख सकते हैं जो कलर है वो आ चुका है बढ़िया तरीके से। अब देखा चीनी भी हमने ऐड कर ही ली। <laughs> तो देखिए इस तरह से चीनी ऐड करने के बाद इस तरह से आपको चलाते जाना है। करीब पाँच मिनट तक आपको पकाना है। पाँच मिनट हो जाए तो जो हमने काजू फ्राई किए थे हल्के से वो डाल देंगे। इसी तरह से बादाम को भी डाल देंगे और किशमिश को भी डाल देंगे। यहाँ पे मैंने काजू बादाम किशमिश की क्वांटिटी मेरे हिसाब से रखी है। आप अगर ज़्यादा खाते हैं तो ज़्यादा डालिए, कम खाते हैं तो कम डालिए। अब सारे हमने डाल दिए ड्राई फ्रूट्स। इसे चलाते हुए करीब हम और दो से तीन मिनट तक पकाएंगे। तो आप देख सकते हैं कितनी एक क्रीमी हमारी बढ़िया तरीके से ड्राई फ्रूट से भरी कैरेमल खीर तैयार है। तो इस तरह से चलाते जाइए और इसे पकाते जाइए।
तो देखिए करीब यहाँ पे तीन से चार मिनट हो चुके हैं। अब गैस को कर देंगे बंद और इसे हम फ्रीज़र में रख देंगे। ये जो कैरेमल खीर है, अगर हम इसे फ्रीज़ में रख के खाते हैं तो और ठंडी ठंडी बहुत बढ़िया लगती है। तो हमने इसे फ्रीज़र में रख दिया था। ये ठंडी ठंडी खीर हम इस तरह से बाउल में डाल देंगे। तो लीजिए तैयार है आपकी बढ़िया सी कैरेमल खीर। अभी तो भाई दिवाली आ रही है, नवरात्रि आ रही है, बहुत बढ़िया लगती है। आप घर पे बनाइए, इसे खाइए। जैसे हम साबूदाना या फिर चावल की खीर बनाते हैं तो वो तो हम हमेशा से बनाते हैं, जब से हम छोटे थे, बड़े हो चुके हैं, तब से हम बनाते हैं। पर इस तरह से कैरेमल खीर बना के देखिए, वही सामग्री है। ऊपर से मैं डाल दूँगी थोड़े से पिस्ते और फिर मैंने यहाँ पे लिए सूखी गुलाब की पत्तियाँ, वो भी थोड़े डाल दूँगी। तो जैसे हम साबूदाना इसकी खीर बनाते हैं तो आप ये खीर को भी ट्राई करके देखिए, बहुत ही बढ़िया लगती है खाने में और कुछ अलग स्वाद आता है इसमें, जो हम वो खीर खाते हैं उसमें नहीं आता है, जो इसमें आता है। और इसे जितना आप ठंडा करके खाएंगे उतनी बढ़िया लगेगी। तो देखा कितनी आसानी से हमने ये खीर बना दी है। सिर्फ आपको इतना ध्यान रखना है कि जब आप इसमें वो चीनी का कैरेमल बनाते हैं तो उसमें आपको अच्छे से उसे चलाते जाना है और पानी आधा ग्लास ही आपको डालना है और जल्दी से इसे ढक लेना है। तो तैयार हो जाएगी बढ़िया तरीके से। वीडियो अच्छी लगी है तो उसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching.